Hello friends, reasoning and computer class में आपका स्वागत है। सो दोस्तों, ये अपडेट है State Quota Counselling के लिए दोस्तों। तो कि एक स्टेट ने अपने स्टेट अपडेट की कुछ अपडेट्स आपके साथ शेयर किए, तो मैं इस वीडियो में आप लोगों के साथ शेयर करना चाहूँगा। सो दोस्तों, जो भी student state quota round two counselling के लिए पार्टिसिपेट कर रहे हैं उन, उनके लिए वीडियो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है, क्योंकि इस वीडियो में हम स्टेट जो तीन मोस्ट इंपॉर्टेंट अपडेट डिस्कस करने वाले हैं। तो चलते हैं दोस्तों ऑफिशियल नोटिफिकेशन पे कि किस स्टेट ने अपडेट किया है what all all those notification. तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट नोटिफिकेशन है दोस्तों, आप सभी नोटिफिकेशन देखिए। सो फ्रेंड्स, जो फर्स्ट वाला नोटिफिकेशन है वो आप लोगों के साथ शेयर करना चाहूँगा कि ये नोटिफिकेशन उन स्टूडेंट्स के लिए जो मध्य प्रदेश स्टेट से NEET की Counselling में पार्टिसिपेट कर रहे हैं। तो दोस्तों उसके लिए नोटिस है कि notice regarding extension of the last date of first round admission. तो उसके साथ साथ दोस्तों उन्होंने क्या किया है कि जो फर्स्ट राउंड का जो एडमिशन है उसका एक्सटेंशन बढ़ा दिया है एमपी स्टेट ने, जो मध्य प्रदेश स्टेट के स्टूडेंट है। तो उन्होंने लिखा है दोस्तों, last date for online admission first round for counselling is extended from second of December to fourth of December guys. तो दोस्तों पहले स्टार्ट क्या हुआ था कि जो फर्स्ट राउंड का जो एडमिशन का जो प्रोसेस था वो उन्होंने एंड किया था कि आपको दो दिसंबर से पहले पहले ज्वाइन कर लेना है, लेकिन वो डेट अब मध्य प्रदेश ने State Quota Counselling में दो दिसंबर से बढ़ा के चार दिसंबर कर दी है। तो दोस्तों ये अपडेट है मध्य प्रदेश के स्टूडेंट के State Quota Counselling में जो बच्चे सेलेक्ट हुए हैं उनके लिए। अब चलता हूँ दोस्तों अगली अपडेट के ऊपर। सो दोस्तों ये अपडेट है वो भी मध्य प्रदेश के स्टूडेंट्स के लिए है। इस अपडेट में उन्होंने एक नोटिफिकेशन जारी किया है, उसमें लिखा हुआ है notice regarding exercising upgradation options for admitted candidate in first round. So उसके साथ दोस्तों उन्होंने लिखा है कि this is for the information of all the candidates who all admitted candidates that that upgradation facilities available at the candidate login. तो उन्होंने सिंपली ये बोला है कि राउंड वन में जो बच्चे सेलेक्ट हो चुके हैं and if they want to upgrade in the second round of counselling in MP, then उनके लिए एक लिंक अवेलेबल करा दिया गया मध्य प्रदेश की वेबसाइट पे। तो आपको क्या कर सकते हैं, जहाँ पे उन्होंने State Quota round one के लिए फिलअप किया था उस पर वापस रजिस्टर करें और वापस जब वो लॉगिन करेंगे इसके ऊपर, लॉगिन करने के बाद आपको दोस्तों एक ऑप्शन दिखाई देगा upgradation in the second round. So अगर आप उस ऑप्शन को टिक करते हो upgradation in the second round, तो आपका upgradation सेकंड राउंड के लिए कंसिडर कर लिया जाएगा। तो ये उन बच्चों के लिए जिनका फर्स्ट राउंड में अलॉटमेंट हो चुका है and they want upgradation in the second round of counselling, तो उनके लिए बहुत इंपॉर्टेंट न्यूज़ है जो मैंने आप लोगों के साथ शेयर कर दी। और दोस्तों उसके साथ साथ उन्होंने ये बताया कि छः बारह दो हज़ार बीस तक दोस्तों ये प्रोसेस चलेगा। मतलब आप ये चीज़ छः बारह दो हज़ार बीस, छः दिसंबर तक आप ये चीज़ के लिए आप upgradation के लिए अप्लाई कर सकते हैं। सो दोस्तों ये थी दूसरी मोस्ट इंपॉर्टेंट अपडेट। अगर आपको हिंदी में पढ़ना है तो आप उसको हिंदी में पढ़ सकते हैं दोस्तों। तो उसमें सारा हिंदी में सेम इन्फॉर्मेशन जो मैंने आपको बताया कि द्वितीय चरण के लिए Counselling का जो upgradation का टाइम है वो शाम को छः बजे तक कर छः छः दिसंबर तक कर दिया। तो जो भी बच्चे अगर upgradation का राउंड वन से राउंड टू में करना चाहते हैं वो इस ऑप्शन को सिलेक्ट कर सकते हैं और लॉगिन करके इस चीज़ को चेंज कर सकते हैं। अब चलते हैं दोस्तों तीसरी अपडेट के ऊपर।
सो दोस्तों, ये तीसरी अपडेट भी मध्य प्रदेश के स्टूडेंट्स के लिए, तो ये इन्फॉर्मेशन उन्होंने ये बताई है कि अगर आपको राउंड वन में कॉलेज अलॉटेड हो गया है और उसके साथ साथ दोस्तों अलॉटमेंट का क्या होता है कि आपका जो सिक्योरिटी डिपॉजिट उस पर डिपेंड करता है। तो उन्होंने बोला है कि अगर कोई स्टूडेंट रिज़ाइन करना चाहता है किसी कॉलेज से और 6 दिसंबर से पहले पहले रिज़ाइन करना चाहता है तो वो रिज़ाइन कर सकता है, उस पर बॉन्ड एप्लीकेबल नहीं होगा। तो काफ़ी स्टूडेंट्स पूछ रहे थे कि मैंने अगर सीट राउंड वन में सीट अलॉट हो गई है तो उस कॉलेज में एक बॉन्ड है, और क्योंकि हर कुछ कॉलेज ऐसे होते हैं State Quota Counselling में जो कुछ बॉन्ड साइन करवाते हैं, तो बच्चे बोल रहे हैं अगर मैं सीट छोड़ता हूँ तो क्या वो बॉन्ड एप्लीकेबल होगा। तो उसके लिए मध्य प्रदेश चिकित्सा जो डिपार्टमेंट है उन्होंने नोटिस दिया है कि अगर आप कॉलेज से रिज़ाइन करते हैं या दोस्तों उसके साथ साथ उन्होंने आपको बताया है कि अगर आप छः बारह दो हज़ार बीस से पहले कॉलेज को छोड़ देते हैं तो आपके लिए बॉन्ड एप्लीकेबल नहीं होगा। ये चीज़ आपके लिए बताइए और ये सभी कॉलेज की एप्लीकेबल होगी जिन्होंने भी बॉन्ड लगा रखा है। तो दोस्तों ये थी मध्य प्रदेश के लिए अपडेट जो मैंने आपके यहाँ पे शेयर की। आप इस कंप्लीट इन्फॉर्मेशन को हिंदी में भी पढ़ सकते हैं जैसे कि मैंने आपको यहाँ पे समझा दिया है। अगर आपका फिर भी कोई क्वेश्चन है, कोई भी कंसर्न है, you can drop your comments in comment section. I will try to explain you as soon as possible guys. So guys thank you, all the best for your counselling. अगर आपको NEET से रिलेटेड कोई भी अपडेट चाहिए होती है तो चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करना, क्योंकि आपके सब्सक्राइब करने पे आपको अपने स्टेट से रिलेटेड अपडेट पक्का मिलती रहेंगी। थैंक यू दोस्तों, all the best for your counselling.